तो बच्चो पिछले वीडियो में हमने New Learners English Grammar and Composition के बूख का पहला चप्टर स्टार्ट किया था Alphabetical Order और मैंने आपको बताया भी था कि Alphabetical Order से Words कैसे लगाए जाते हैं तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो जरूर चेक करिए और जरूर देखिए उसके आगे का second part हम देखेंगे यह advanced part है more about alphabetical order और कुछ हम सीखेंगे हमने यहाँ पर exercise भी की थी मैंने आपको homework भी दिया था आप चाहे तो मुझे comment box में इसके answer send कर सकते हैं तो आगे देखें You have learned to arrange words in alphabetical order according to the first letter of the word आपने क्या सिखा कि पहले letter को ध्यान में रखते हुए आप alphabetical order से words को कैसे arrange करेंगे What must be done if word begins with a same letter तो तब आप क्या करेंगे जब सारे जो words है उनकी जो beginning है मतलब उनकी जो starting है अगर वो same letter से हो रही होगी तो आप क्या करेंगे You must arrange them according to the second letter here is an example तो आप क्या करेंगे उसका second letter देखेंगे अभी आप example के लिए देखिए tact, toast, trunk तीनों letter T से start हुए है अगर इने alphabetical order के अनुसार लगाना है तो आपको second letter देखना पड़ेगा क्यों क्योंकि इनके जो first letter है वो same है तो हम second letter की तरफ जाएंगे A, O और R ठीक है तो देखिए अभी सबसे पहले तो A आता है इसलिए tact आएगा बराबर यह पहले आया यह alphabetical order के अनुसार लगाया हुआ है देखो पहले A आता है देन O आता है देन R आता है तो यह इसी तरह से हमें alphabetical order में लगा के दिया है तो क्यों इनके दो first letter सेम है तो हमने कैसे किया तो हमने second letter को धान में रखते हुए किया देखो इस three words begin with the same letter look at the second letter of each word the word tag come before the word toast because A comes before O in the alphabet toast come before turn because O comes before R R के पहले O आता है और O के पहले A आता है इसलिए हमने यह sequence में लगाया है इसकी इस तरह से arrangement की है देखो study also the following example आपको कुछ example दिये फेम, fit, form, free ठीके तो सारे जो words है उनके जो first letter है वो same है तो हम क्या करेंगे second letter देखेंगे A, E, I, R ओके तो देखो first, second, third, fourth बराबर E के पहले A आता है आएके पहले E आता है और R के पहले आयाता है ठीके यह आपको solve करके दिये हुए है और यहाँ पर आपको exercise दी है जिसका आप screenshot निकाल सकते हैं और अच्छे से solve कर सकते हैं या तो आपके पास book होगी तो आप book में भी solve कर सकते हैं देखो dog, deport, dump, dive तो हम पहला letter देखेंगे तो पहला letter तो same है अभी हम second letter की तरफ जाएंगे O, E, U, I जो सबसे पहले के आता है A, B, C, डारेक ऐसे ABCD बोलनी है आपको अगर आपको समझ में नहीं आ रहाए A, B, C, D, E तो पहला letter deport, F, G, H, I तो second letter dive, J, K, L, M, N, O तो dog तीसरा letter और fourth में जो बचा dub तो ऐसे ही आपको ये नीचे की भी example solve करने हैं आप चाहे तो comment section में इसके जो answer वो भेज सकते हैं मैं आपको ज़रूर बताऊंगे अगर कुछ गरती रहे तो तो आगे की part में हम noun सिखेंगे आज की वीडियो में इतना ही करेंगे हम alphabetical order का हमारा chapter complete हो चुका है अगले वीडियो में हम noun chapter पढ़ेंगे आपको ऐसे ही grammar related और education related वीडियो अगर आसानी से आपको सीखना है तो आप ममदा मैम चाइनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए